हेलो बच्चों, welcome to Abhipsa education for excellence. तो हम लोग बात किए थे लास्ट वीडियो में कि हम लोग अध्याय तीन में क्या क्या पढ़ने वाले हैं और अध्याय तीन में क्या क्या पढ़े हैं, इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। तो लास्ट वीडियो में हम लोग तो ये देख लिए, ये पढ़ के आ चुके हैं, ये भी हम लोग बात कर लिए थे, इतना भी बात कर लिए थे, हाँ ये भी कर लिए थे। आव्यूह की कोटि इंपॉर्टेंट है, मैं बताया था, आव्यूह का निरूपण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आव्यूह का निरूपण यहां तक हम लोग कर लिए थे। तो इसके आगे का आज की क्लास में मैं बात करने वाला हूं और इस क्लास के बाद आप लोग को क्या है, एक अंक निर्धारित प्रश्न करवाऊंगा, ठीक है, और छह अंक निर्धारित फिर प्रश्न करेंगे हम लोग। तो देख रहे हो इस वीडियो के बाद आप लोग को सीधा क्वेश्चन में मैं डील करवाऊंगा। तो ये दो वीडियो में बनाया मैं, इससे पहले वाला एक और ये दो, ये वाला जो वीडियो है दूसरे नंबर का वीडियो रहेगा। तो ये दो वीडियो में आप लोग को बेसिक जितना बताना था मैं बता दूंगा, उसके बाद आने वाले वीडियो में इस अध्याय के पूरे हम लोग न्यूमेरिकल करने वाले हैं। तो ठीक है, देखते हैं। तो आव्यूह की समानता, आव्यूह की समानता के बारे में मैं बात करता हूं कि आव्यूह की समानता होता क्या है। तो ठीक है, अभी परिभाषा मत देखो, है ना, हम लोग रटने वाले चीज नहीं है। अगर मैं बोल रहा हूं आव्यूह ए कुछ दिया हुआ है, आव्यूह ए, चलो आव्यूह ए बराबर आव्यूह बी है, आव्यूह ए बराबर आव्यूह बी है, क्लियर है क्या? तो आव्यूह ए में समझो ये लिया वन टू थ्री फोर, कितने बाई कितने का है बताओ, कितने बाई कितने का है सर? दो बाई दो का है सर, दो पंक्ति दो कॉलम। और मैं आव्यूह बी को लिया एक एक्स तीन चार, ये कितने बाई कितने का है सर? ये भी ना दो बाई दो का है सर, ये दो बाई दो का है। अब आव्यूह की समानता में जब बात करता हूं तो आव्यूह की समानता क्या होता है, ध्यान से देखो। आव्यूह की समानता क्या होता है कि ये जो अवयव है, आव्यूह ए का अवयव, ये दोनों तो बराबर है, तो आव्यूह ए का ये जो पहला अवयव है, मतलब ए वन वन है ना, ये तो ए वन वन, और ये क्या है बताओ फिर सर, ये ए वन टू है। ये सर क्या है, ये सर पहली पंक्ति, सॉरी दूसरी पंक्ति पहला कॉलम, और ये क्या है सर, सर दूसरी पंक्ति दूसरा कॉलम। तो ये क्या कहता है आव्यूह की समानता कि आव्यूह ए का पहला अवयव इसके पहले अवयव के बराबर होना चाहिए, इसके पहले अवयव के बराबर होना चाहिए, मतलब ये क्या है बी वन वन, ये क्या है बी वन टू, ये क्या है पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, ये क्या है दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, ये क्या है दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ। तो ये बोल रहा है कि इसका जो ए वन वन है वो बी वन वन के बराबर होना चाहिए, A one one B one one के बराबर होना चाहिए, A one two B one two के बराबर होना चाहिए, similarly A two one बी टू वन के बराबर होना चाहिए, similarly A two two B two two के बराबर होना चाहिए। अगर ऐसा है तो आव्यूह की समानता हो जाएगी। तो अगर मैं बोलूं कि आव्यूह ए बराबर आव्यूह बी है, तो इसमें से आप x की वैल्यू मेरे को फाइंड करके बताओ। X की वैल्यू, सर x की वैल्यू ना रुको, देखो सर आव्यूह की समानता में क्या होता है ना, जो अवयव है, अगर ए वन वन है ना, पहले नंबर का जो है, पहले नंबर का वो इसके पहले नंबर के इक्वल होना चाहिए। ऐसा हम लोग पढ़ के आए हैं, ए वन वन बराबर B one one, A one two बराबर बी वन टू। सर ये तो हम लोग पढ़े हैं, मतलब ना सर देखो ये एक एक के बराबर है और टू ना एक्स के बराबर होगा सर। अच्छा उसका मतलब सर एक्स की वैल्यू ना दो आएगी। क्यों बताऊं सर, आव्यूह की समानता में ना, आव्यूह की समानता में ये A one two B one two के इक्वल होना चाहिए, तभी ना इक्वल होगा। और ये तभी संभव है जब x की वैल्यू दो हो, x की वैल्यू दो हो तभी ये आव्यूह बराबर ये आव्यूह होंगे। अगर x की वैल्यू तीन हो गई, अगर x की वैल्यू तीन हो गई तो भाई ए वन टू कितना है, ए वन टू है दो, और बी वन टू को आप तीन ले रहे हो तो ये दोनों तो बराबर ही नहीं हुए ना, बराबर नहीं होंगे तो आव्यूह की समानता नहीं लगेगी। समझ में आया? तो देखो अब इसमें आते हैं, दो आव्यूह, दो आव्यूह है, पहला आव्यूह ए आई जे तथा बी आव्यूह बी है बी आई जे, समान कहलाते हैं यदि, समान कहलाते हैं यदि, देखो वे समान कोटि के हों, ऑब्वियसली दोनों समान कोटि के होना चाहिए। पहला, सबसे पहले समान कोटि के होना चाहिए, समान कोटि के होना चाहिए। देखो समान कोटि के अर्थात ए की कोटि बराबर बी की कोटि। देखो ए की कोटि क्या है दो बाई दो, बी की कोटि क्या है दो बाई दो। क्लियर है? अब ए का प्रत्येक अवयव बी के अवयव के समान हो। देख लो ए का प्रत्येक अवयव बी के अवयव के समान होगा। देखो एक, एक, ये दो, एक्स की वैल्यू दो, तीन, ये तीन, चार और ये चार। समझ में आ गया? तो इससे और एक, एक नंबर का क्वेश्चन बनेगा ना। तो यहाँ पे देखो मेरे को बताओ, उदाहरण लिया मैं तो आव्यूह ए बराबर आव्यूह दो है कि नहीं, आव्यूह ए बराबर आव्यूह दो है कि नहीं, ध्यान से देखो और बताओ। सबसे पहले कोटि देख लो सर, दो बाई दो की है, दो बाई दो की है, पहला कंडीशन पास हो गया। दूसरा कंडीशन प्रत्येक अवयव सेम होना चाहिए। देखो ये दो है, ये दो, चलो ठीक, ये तीन, ये तीन, ये छह है, यहाँ पे छह होना चाहिए, ये एक है, यहाँ पे एक होना चाहिए। सर हो गया सर, सर ये है आव्यूह की समानता को फॉलो कर रहा है। इसको देखो ये है कि नहीं, ये दो का स्क्वायर और चार, हाँ दो का स्क्वायर तो चार होता है और ये भी चार है, हाँ तो ये भी तो होगा, ये भी सेम है, दो का स्क्वायर मतलब चार ही होता है, पांच का स्क्वायर मतलब पच्चीस होता है सर, ये भी है, एक का स्क्वायर सर एक होता है, ये भी सही है, तीन का स्क्वायर नौ होता है, और इन दोनों का क्या है, इन दोनों का कोटि भी सेम है, हाँ सर ये भी पास हो गया। आव्यूह की समानता को ये फॉलो कर रहा है सर, आव्यूह की समानता को फॉलो कर रहा है, आव्यूह की समानता को फॉलो कर रहा है। तो अगर आव्यूह की समानता आप लोग को सीख गए हो, अभी इसमें क्वेश्चन भी डालूंगा, अच्छा एक क्वेश्चन ही दे डालता हूं मैं, एक क्वेश्चन ही दे डालता हूं। चलो ए में बताया एक्स वाई वन टू, ठीक है। और मैं बी बताया, मैं बी बोला, मैं दो तीन, दो यहां पे नहीं लेते, चार ले लो, चार तीन दो ही ले लो ना, दो तीन एक दो। तो मेरे को आप x और y की वैल्यू बताओ, x की वैल्यू क्या होगी, y की वैल्यू क्या होगी। देखो सर, सर सबसे पहले ना मैं कोटि देखूंगा, सर ये कोटि दो बाई दो की है, दो बाई दो की है, बेहतरीन सर। अब ना अवयव तो सेम होते हैं, मतलब x इस दो के बराबर होना चाहिए और y इस तीन के बराबर होना चाहिए। हो गया सर आंसर। और ये आप लोग के क्वेश्चंस पूछे गए हैं एक नंबर के लिए, तो बताओ इसमें कोई दिक्कत वाली बात है तो नहीं होनी चाहिए। तो देखो आव्यूह का योग के बारे में बात, बात करता हूं और आव्यूह का घटाना के बारे में भी बात करूंगा जस्ट इसके बाद। तो देखो यदि आव्यूह ए में लिया, आव्यूह बी लिया, तो दो समान कोटि के आव्यूह, देखो आप जोड़ तभी पाओगे जब दो समान कोटि के आव्यूह होंगे, तभी आप जोड़ पाओगे। दो समान कोटि के आव्यूह होना चाहिए, तो ए का जो कोटि है वही कोटि बी का होना चाहिए, ठीक है। दो समान कोटि के आव्यूह हो तो उनका योग ए प्लस बी आव्यूह के बराबर होगा होगा। फिर क्या लिखा है, इस प्रकार स्पष्ट है कि दो समान क्रम के आव्यूह को जोड़ने के लिए उसके संगत अवयवों को जोड़ देते हैं। अब इधर देखो, अब इसको मैं जोड़ूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या बात किया कि दोनों समान कोटि के होना चाहिए। तो देखो दोनों समान कोटि के है कि नहीं, एक बार चेक करो, दोनों समान कोटि के है कि नहीं। पहला पंक्ति, दूसरा पंक्ति, इसमें कितना है पंक्ति की संख्या, ये एक पंक्ति, ये दूसरा पंक्ति, पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, कॉलम और ये तीसरा कॉलम। तो मतलब ये है C one, C two, C three, ये है आर वन, are to. तो कितने बाई कितने का है, पंक्ति की संख्या कितनी है दो, स्तंभ की संख्या तीन, दो बाई तीन का क्या है ये, दो बाई तीन का आव्यूह, ये भी दो बाई तीन का, ध्यान से देखो ये भी दो बाई तीन का आव्यूह है। ये हो गया पहला पंक्ति, ये हो गया दूसरा पंक्ति, ये देखो दो लिख दिया, पहला स्तंभ और ये ये दूसरा और ये तीसरा स्तंभ, ठीक है। तो दो बाई तीन, दो बाई तीन का है, तो ये जुड़ सकते हैं। अब जुड़ेंगे कैसे, अपने संगत अवयव के साथ जुड़ते हैं, अपने संगत अवयव के साथ। ये ए वन वन है, अपने बी वन वन के साथ जुड़ेगा, ए वन टू है, ये बी वन टू के साथ जुड़ेगा, ए वन थ्री है, ये बी वन थ्री के साथ जुड़ेगा। आव्यूह के निरूपण में देखे ए वन वन क्या है, ए वन टू क्या है। तो ये बताओ एक किससे जुड़ेगा, ये एक जीरो से जुड़ेगा, तीन से जुड़ेगा, एक किससे जुड़ेगा सर, एक ना चार से जुड़ेगा, संगत अवयव से जुड़ता है। ये जो पांच है ये इस जीरो से जुड़ेगा, तो ये जो दो है, ये जो दो है ये तीन से जुड़ेगा। तो आव्यूह ए और आव्यूह बी ये दोनों कंडीशन में बताया, पहला कंडीशन दोनों समान कोटि के हो और दूसरा कंडीशन है अपने संगत अवयव से जुड़ेंगे। तो दो कंडीशन आपको मालूम है, तो ए प्लस बी आप लिख सकते हो, आव्यूह ए और आव्यूह बी दिया तो आव्यूह ए प्लस बी, ये ए प्लस बी क्या होगा बताओ, ए प्लस बी, मैं बोला इस दोनों आव्यूह को जोड़ो क्या होगा, दोनों आव्यूह को जोड़ो, जोड़ के बताओ क्या होगा। चलो जोड़ते हैं, दो धन एक, दो धन एक, तीन तीन, माइनस चार प्लस तीन, माइनस चार प्लस तीन माइनस वन होता है, माइनस वन, चार और माइनस सात, चार माइनस सात माइनस तीन होता है, माइनस तीन, ठीक है, माइनस सात और ठीक, एक और चार पांच होता है, एक और चार पांच होता है, पांच और जीरो जीरो होता है, पांच और जीरो जीरो होता है, दो और तीन पांच होता है, दो और तीन पांच होता है। तो आप लोग अगर जोड़ोगे ना, आप लोग जोड़ोगे तो जितना कोटि है वही कोटि, वही कोटि का आव्यूह आएगा। देखो ये कितने कोटि का, दो बाई तीन, दो बाई तीन, जोड़ने के बाद भी दो बाई तीन का कोटि ही मिलेगा, जोड़ने के बाद भी दो बाई तीन का कोटि मिलेगा, आप देख सकते हैं। तो देखो कैसे जोड़ा, दो धन एक तीन हो गया, माइनस चार प्लस तीन क्या हो जाएगा, माइनस एक, चार, यहां पे ध्यान से देखो इसमें कंफ्यूज तो नहीं हो रही है, चार है, चार को मैं जोड़ा इससे ये हो गया माइनस सात, तो क्या हो जाएगा चार प्लस माइनस माइनस सात, तो प्लस माइनस माइनस होता है, घटेगा, सात में चार गया तीन। अब जोड़ घटाने में बड़ी संख्या का चिन्ह लगता है, दोनों में कौन सा बड़ा है, चार बड़ा है कि सात, सात बड़ा है, तो सात में ऋण का चिन्ह है तो यहाँ पे भी ऋण आएगा, तो जोड़ घटाने में बड़ी संख्या का चिन्ह लगता है, तो हो गया, ठीक है। एक और चार पांच हो गया, पांच और जीरो जीरो हो गया, दो और तीन पांच हो गया। तो आप लोग जोड़ना सीख गए क्या, जोड़ना सीख गए, ठीक। सेम घटाना है, सेम घटाना है कि देखो यहाँ पे दोनों समान कोटि के होना चाहिए दोनों आव्यूह, और घटाने के लिए उसके संगत अवयव से संगत अवयव को घटा देते हैं, संगत अवयव को घटा देते हैं। तो आप लोग देखो ये दो इसके साथ माइनस होगा, माइनस चार इससे माइनस होगा, ये इससे माइनस होगा। एक बता दो इससे माइनस होने वाला है, पांच जीरो से माइनस होगा और दो तीन से माइनस होने वाला है। तो ए माइनस बी क्या आएगा, ए माइनस बी क्या आएगा बताओ, A minus B, A minus B क्या आएगा, चलो देखते हैं। दो माइनस एक, दो माइनस एक एक होगा, ठीक है। माइनस चार माइनस तीन, माइनस चार माइनस तीन माइनस सात होगा, ये चार माइनस माइनस सात होगा, देखो चार माइनस माइनस सात, ऋण ऋण धन, चार धन सात, ये हो जाएगा ग्यारह, तो यहां पे आ जाएगा ग्यारह। क्लियर है क्या? एक माइनस चार, एक माइनस चार होगा माइनस तीन, पांच माइनस जीरो, पांच माइनस जीरो पांच, दो माइनस तीन माइनस एक होगा। क्लियर है? और दोनों का अगर मैं बात करूं, दोनों की कोटि क्या है, तो कोटि है ये टू बाई थ्री की और ये कोटि है टू बाई थ्री की। दोनों को कोटि अगर समान है तभी तो घटा पाएंगे, तभी तो जोड़ पाएंगे। कोटि समान है तो संगत अवयव के साथ घटा सकते हैं, जोड़ सकते हैं, और जो कोटि है वही वही कोटि आएगा जोड़ने के बाद भी और घटाने के बाद भी, और नहीं आ रहा है तो फिर गलत।
तो देखना घटाने में थोड़ा ध्यान देना ना, टू माइनस वन वन हो गया, minus four minus three minus seven हो गया, फोर माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, फोर प्लस सेवन हो जाएगा तो इलेवन हो गया, one minus four minus three, five minus zero is five, two minus three is minus one. तो समझ गए जोड़ घटाना, ये एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। और यही अगर बेसिक सीखोगे ना तो छह नंबर के क्वेश्चन में भी काम आएगा, छह नंबर के क्वेश्चन में भी काम आएगा। तो इस क्लास का मैं लास्ट टॉपिक पढ़ाया, अब अगला वीडियो डायरेक्ट क्वेश्चन में आएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन में आएगा। तो देखो परिवर्त आव्यूह, ट्रांसपोज मैट्रिक्स बोलते हैं इसको। देखो क्या है, इधर नहीं देखने का, इधर देखने का सबसे पहले। अब मैं एक आव्यूह ए लिया, आव्यूह ए मैं ले लेता हूं, चलो एक दो तीन चार जीरो पांच। तो कितने बाई कितने का है सर? दो बाई तीन का है। ये दो पंक्ति है, यहां पर ध्यान से देखना सर, ये ना दो पंक्ति हो गए तो पंक्ति को पहले लिखते हैं और तीन कॉलम हो गए, उसके बाद हम लोग क्या लिखते हैं, पंक्ति के बाद कॉलम को लिखते हैं। ये ये तो दो बाई तीन का है, दो बाई तीन का है, ये आव्यूह है। मेरे को इसका परिवर्त लिखना है, परिवर्त आव्यूह, तो कैसे करके लिखूंगा? देखो परिवर्त को मैं ए डैश से शो करता हूं या ए टी से भी शो करता हूं। परिवर्त आव्यूह, परिवर्त आव्यूह कैसे लिखते हैं, जो पंक्ति है ना उसको स्तंभ में चेंज कर दो, या ये बोल सकते हो कि जो स्तंभ है उसको पंक्ति में चेंज कर दो। तो ध्यान से देखो, मैं पंक्ति को स्तंभ में चेंज कर रहा हूं, तो देखो एक दो तीन पंक्ति में है तो एक दो तीन कॉलम में हो जाएगा। चार जीरो पांच, चार जीरो पांच पंक्ति में है तो चार जीरो पांच कॉलम में हो जाएगा। ये हो गया। पंक्ति को कॉलम में चेंज कर दो, आप एक ही चीज याद रखो, पंक्ति को कॉलम में चेंज कर दो। कई बोलेंगे सर कि हम कॉलम को चेंज करेंगे, तो ठीक है, कॉलम क्या है एक चार, उसको पंक्ति में चेंज कर दो। देखो एक चार कॉलम में था, एक चार पंक्ति में लिख दिया। दो जीरो कॉलम में है, दो जीरो पंक्ति में कर दिया। तीन पांच हमारे कॉलम में है यानी कि स्तंभ में, तो तीन पांच को मैं क्या कर दिया, रो में कर दिया। ठीक है, अब तो जो पंक्ति है उसको स्तंभ कर दो, जो स्तंभ है उसको पंक्ति कर दो, दोनों का मतलब एक ही है। ये करने से क्या होता है, कोटि भी चेंज हो जाता है, कोटि भी चेंज हो जाएगा। पहले दो बाई तीन था, अब ये पलट जाएगा तो ये तीन बाई दो हो जाएगा। ध्यान से देख लो, अब इसमें तीन पंक्ति आ गई, पहली पंक्ति, दूसरी पंक्ति, तीसरी पंक्ति, तो यहाँ पे तीन लिखा, पहला स्तंभ दूसरा स्तंभ, ये देखो। तो बस आप लोगों को परिवर्त आव्यूह में एक ही चीज याद रखो कि जो आपका पंक्ति है उसको स्तंभ में चेंज कर दो, और ध्यान देना कि परिवर्त में कोटि भी बदलता है, परिवर्त में कोटि भी बदलता है। तो देखो अभी देखो परिभाषा देखो, यदि किसी आव्यूह ए की सभी पंक्तियों को, ठीक है, ये देखो सभी पंक्तियों को स्तंभों में तथा स्तंभों को पंक्तियों में, एक ही बात है, पंक्ति को स्तंभ में चेंज कर रहे हो तो स्तंभ भी तो पंक्ति में चेंज हो रहा है, ठीक है। तथा स्तंभों को पंक्तियों में बदल दिया जाए तो इस प्रकार प्राप्त ए का परिवर्त आव्यूह कहलाता है। तो इसको मैंने पंक्ति को स्तंभ में या स्तंभ को पंक्ति में बदल दिया तो इस जो ये जो प्राप्त हुआ है ना, ये आव्यूह इस ए का परिवर्त होगा, जिसे ए कैपिटल टी से भी शो करते हैं, ठीक है। ए कैपिटल टी से या ए स्मॉल टी ऊपर में लगेगा ना, या ए डैश से व्यक्त करते हैं। परिभाषा से स्पष्ट है कि देखो ए की कोटि अगर एम क्रॉस एन है तो परिवर्त की कोटि क्या होगी, पलट जाएगी, पलट जाएगी। परिवर्त की कोटि क्या होगी इसकी, पलट जाएगी, तो एन क्रॉस एम। अगर मैं बोला ए का कोटि, ए का जो कोटि है चार बाई पांच का है, तो इसका परिवर्त की कोटि क्या होगी, पलट जाएगी, तो पांच बाई चार हो जाएगी, पांच बाई चार हो जाएगी। अगर मैं भयंकर क्वेश्चन बोलूं, ए अगर दो बाई दो का है तो इसका परिवर्त क्या होगा, पलट जाएगा, तो पलट के क्या ही होगा, दो क्रॉस दो ही तो होगा, ठीक है, दोनों तो सेम है, पलट जाएगा तो यही होगा। तो ये आप लोग को मैं बताया पूरा, तो यहां तक ना जितना मेरे को बेसिक बताना था मैं पूरा बता दिया। देखो परिवर्त के बारे में बता दिया, आव्यूह कैसे घटाते हैं, आव्यूह कैसे जोड़ते हैं, और मैं बता दिया कि कैसे समान, मैं कैसे बोलूँगा आव्यूह की समानता। इससे पहले वाले क्लास में आप लोग को आव्यूह का निरूपण भी बताया, आव्यूह की कोटि भी समझ गए हम लोग, पंक्ति स्तंभ अवयव जानना समझ गए, और हम लोग देख लिए कि हर जगह आयताकार आयताकार लिखा रहता है, ठीक है, कैसे आयताकार का इक्वेशन वर्गाकार के इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, पंक्ति स्तंभ सब समझ गए हम लोग, जितना समझना था जितना समझना था सब समझ गए। अब हम लोगों को क्वेश्चन करना है, अब हम लोगों को क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ठीक है बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मस्त एनर्जेटिक होके आना, अब हम लोग क्वेश्चंस ड्रिल करने वाले हैं। तो मिलता हूं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you so much, bye bye.